साथियों, मैंने सुना कि दीदी इन दिनों एक सवाल पूछ रही है आपने भी सुनाओगा, दीदी एक सवाल पूछ रही है कि क्या बीजेपी भगवान है जो उसे पता चल गया है कि पहले दो चरणों में बीजेपी की बड़ी जीत मिल रही है आदन ये दिदी ओ दिदी अरे दिदी हम तो मामूली इंसान है और इश्वर की आज्या से इश्वर के आसिरवात से देश सेवा में लगे है दोस्तों आपका प्यार मेरे सराखो पर मैं आपके इस प्यार को कभी भूल नहीं पाऊंगा दोस्तों आपके आश्रवात मेरे लिए बहुत बड़ी ताकत है ये जो आप प्यार दे रहे ना आप जो प्यार दे रहे हैं दो मैं के बाद बीजेपी सरकार बनने के बाद मैं ये प्यार ब्याज समेथ इस इलाके का विकास करके लोटा हूंगा ये आपका प्यार कभी बेखार नहीं जाने दूगा भारत माता की देखें दीजी पूछ रही है हम भगवान है क्या हमें विजेपा कैसे पता चल गया लेकिन दीजी ओ दीजी चुनाओ मैं कौन हार रहा है कौन जीत रहा है ये पता करने के लिए भगवान को कश्ट देने की जरूरत नहीं है ये जो जनता जनारदन है न वो ही भगवान का रूप होती है अरे जनता जनारदन का चहरा दे करके पता चलता है कि हवा का रूप क्या है यही तो इश्वर का उतार है और दूसरा दिदी आदर्निय दिदी दूसरी बात जो है कि चुनाव नतीजों का पता कैसे चलता है अनुमान कैसे लगता है एक तो आपका गुसा आपकी नाराजगी आपका व्यावार आपकी भाणी इन सब को देखकर एक बच्चा भी बता सकता है कि दिदी टी एमसी आप चुनाव हार चुकी है दिदी आप मैदान छोड़ चुकी है रोज आप सुनिये रोज आपको कहना पढ़ रहा है कि आप नंदी ग्राम जीत रही है नंदी ग्राम जीत रही है आप डरनी है दिदी ओ दिदी दिदी जिस दिन आपने चुनाव के दिन पोलिंग चल रहा था नंदी ग्राम में पोलिंग बुथ में जो खेला किया जो बाते कही उसी दिन पूरे देश ने मान लिया था कि आप हार गई है इसके लिए भगवान को पुछने की जरूत नहीं है दिदी जब आपकी पार्टी ये गोशना कर देती है कि दिदी अब बनारत से लोग सबा चुनाव लड़ेगी तो कोई भी समझदार बेखती बड़ी आसानी से समझ सकता है कि टीमसी का सुपड़ा साप होने जा रहा है बंगाल में अब टीमसी नहीं बच सकती है दिदी को राजनित्री करनी होगी तो बंगाल के बार जाना पड़ेगा ये आपकी पार्टी बोल रही है क्या ये चुनने के बाद भगवान को तकलिप देने की जरूत है क्या भगवान को पूछने की जरूत है क्या आपको भी समझ आता है कि नहीं आता है आपको भी पता चलता है कि नहीं चलता है दीदी हार रही है आप बताईए आपको लगता है कि नहीं लगता है आदर्निय दीदी ओ दीदी अभी हाल में ही आपने कहा देखें एक महत्वपुन बात है अभी हाल ही में आपने कहा कि सभी मुसल्मान एक हो जाओ वोट बटने मत दो दीदी आप ये कह रही है इसका मतलब है कि आपको यकीन हो गया है कि मुसलिम वोट बैंक की आपकी जो ताकत आप मानती थी ओ मुसलिम वोट बैंक भी आपके हाथ से निकल गया है मुसलिम भी आप से दूर हो गये है आपको पब्लिक ली ऐसा कहना पड़ रहा है इसी से पता चलता है कि आप इलेक्शन हार गई है आदर्णिय दीदी ओ दीदी अब वैसे तो चुनाव आयोग को गालियां देती रहती है सुबे स्थाम एक ही बात करती रहती है लेकिन जो बात आप बोल रही है अगर हमने कहा होता कि सारे हिंदु एक जुड हो जाओ बीजेपी को वोड दो तो दीदी ये इलेक्शन कमिशन हमें आठ दस दस नोटिस बेज देता प्रधान मंत्री को भी नोटिस आती है अध्यक्स को भी आती उमीदवार को भी आती अरे इतना ही नहीं सारे अख़बार देश के पहले पेज पर भरे पड़े होते और दुनिया भर के ओडिटोरियल लिख करके हमारे बौल नोच लिये होते दीदी मुझे पता नहीं है कि आपको जुनाव आयोग ने नोटिस बेजा है या नहीं लेकिन आपकी ये बात साफ बताती है कि आप जिनके बरोसे चुनाव के बादान में थी बेबी अब आपसे चले गए हैं और आप पब्लिक लिए उनको कह रहे हैं यो मुसल्मानों एक हो जाओ मुझे बचाओ मुझे बचाओ मुझे बचाओ यह दीदी भोल रही है दीदी इसका मतलब ही यह होता है कि आप चुनाव हार रही हो दीदी जिस चुनाव आयोग ने दो बार चुनाव करा करके आपको मुख्यमंत्री बनाया आज आपको उस चुनाव आयोग से ही दिक्कत होने लग गई यह दिखाता है कि आप चुनाव हार चुकी है जिस इवीम ने वाम के साथन को उखाण पैकने में आपकी मदद की बंगाल के नागरिकों की इच्छा का आदर इवीम मशिन खुद करता है एक-एक नागरी की इच्छा इवीम एक कैद होती है आज आपको उस इवीम से भी समस्य होने ले गई जब आप इवीम को गाली देती हो आप इलेक्शन कमिशन को गाली देती हो तो तो मामला पक्का है कि आपका खेला शेष है ये दिखाता है कि आप चुनाव हार चुकी है जीस केंद्रिय वहनी की मांग आप खुद करती थी मांग करती थी कि केंद्रिय सुरक्षा वलों के हाथ में ही चुनावना चाहिए दिदी आप आज उन पर गुसा कर रही हैं उनको प्रदनाम करने के लिए भाशा बोल रही हैं शडियंत्र कर रही हो ये दिखाता है कि आप चुनाव हार चुकी है दिदी आप एक राज्य की सियम है दो फेस का चुना हो चुका है बहुत शांतिपुण मत्दान हुआ करीब करीब 80% से ज़्यादा वोट पड़े मैं भी गुजरात में पूख्यमंत्री था इतना अगर वोटीं होता है शांतिपुण होता है तो सियम के नाते मैं गर्व से कहता हूँ कि देखे मेरे राज में शांतिपुण मत्दान हुआ मेरे राज में इतना ज़्यादा मत्दान हुआ मैं गर्व करता था दिदी यहां शांतिपुण मत्दान हो रहा है 80% से लोग ज्यादा मतदान करने जा रहे और आप परिशान हो आप गर्वन नहीं कर रहे हो यही बताता है दिजिए कि आप चुनावार रहे हो